आप सभी को जय मसी की, दबाइबल पूशन में आपका स्वागत है, हमारा आज का वचन है ये रम्या के पुस्तक 46 वा अथ्याए वचन 1 से 12 चाती जाती के वचन ये रम्या भवशिद्वक्ता के पास पहुचा, वह यह है, मिस्र के वचन, मिस्र के राजा फिरॉन निकू की सेना, जो फरात महानत के तट पर करकमीश में थी, और जिसे बेबिलोन के राजा नबुकदनेजर ने, योशिया के पुत्र यहुदा के राज यहुयाकीम के राजी के चौथे वर्ष में जीत लिया था, उस सेना के विशे, धाले और फरिया तयार करके लड़ने को निकट चले आओ, घोडों को जुत्वाओ, और हे सवारों घोडों पर चड़कर टोप पहने हुए खड़े हो जाओ, भालों को पैना करो, जिल्मों को पहन लो, मैं क्यों उनको व्याकुल देखता हूँ, वे विस्मित होकर पीछे हट गए, उनके शूरवीर गिराए गए, और उतावली करके भाग गए, वे पीछे देखते भी नहीं, क्योंकि यहुआ की यहवानी है, कि चारों और भाय ही भाय है, न वेग चलने वाला भाग और न वीर बचने पाएगा, क्योंकि उत्तरदिशा में फरात महानद के तरट पर वे सब ठोकर खा कर गिर पड़े, यह कौन है जो नील नदी के समान, जिसका जल महानदों का सा उचलता है, बढ़ा चला आता है, मिस्र नील नदी के समान बढ़ता है, उसका जल महानदों का सा उचलता है वह कहता है मैं चड़क पृत्वी को भर दूँगा मैं नगरों को उनके निवासियों समेत नश्ट कर दूँगा है मिस्री सवारों आगे बढ़ो है रथियों बहुत ही वेग से चलाओ है ढाल पकड़ने वाले कूशी और पूती वीरो है धनुर्धारी लूदिय चलो आओ क्योंकि वह दिन सेनाओं के यहुआ प्रभू के बदला लेने का दिन होगा जिसमें वह अपने द्रोहियों से बदला लेगा तलवार खाकर त्रप्त होगी और उनका लहू पीकर छक जाएगी क्योंकि उत्तर के देश में फरात महानत के तटपर सेनाओं के का यग्य है है मिस्र की कुमारी कन्या गिलात को जाकर बलसान और शिति ले तो व्यर्थी बहुत इलाज करती है तो चंगी नहीं होती क्योंकि सब चाति की लोगोंने सुना है कि तू नीच हो गई और पृत्वी तेरी चलाहत से भर गई है वीर से वीर ठोकर खाकर गिर पड झाल